गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे बिजोलिया किसान आंदोलन जो भीलवाड़ा का है। बिजोलिया किसान आंदोलन राजस्थान के अन्य किसान आंदोलनों का अगुवा रहा है, अर्थात सबसे पहले यही आंदोलन हुआ है। यहाँ के किसानों में अधिकांश धाकड़ जाति के थे। अठारह सौ चौरानवे ईस्वी में बिजोलिया के राव गोविंद दास की मृत्यु तथा किसानों को जागीरदार के खिलाफ कोई विशेष शिकायत नहीं थी। अठारह सौ चौरानवे ईस्वी में बने नए जागीरदार कृष्ण सिंह, अर्थात जिसे किशन सिंह भी कहते हैं, ने किसानों के प्रति ठिकानों की नीति व जागीर प्रबंध में परिवर्तन किए। अर्थात नया शासक बना कृष्ण कृष्ण सिंह अठारह सौ चौरानवे में और उसने कुछ परिवर्तन किए। इसके समय में लगभग चौरासी प्रकार की लाग बागों के द्वारा किसानों से उनकी मेहनत की कमाई का लगभग सत्तासी प्रतिशत भाग जागीरदार लिया करते थे। अर्थात चौरासी प्रकार के टैक्स लगा रखे थे और उन टैक्स के द्वारा सत्तासी प्रतिशत जो उनकी कमाई होती थी उनको वापस ले लिया जाता था। और ये जो कर थे वो, ये जो टैक्स थे वो कृष्ण सिंह के समय थे। इसके बाद भी उन्हें बेगार अलग से करवाई जाती थी। अठारह सौ सत्तानवे में गिरधरपुरा नामक गांव में गंगाराम धाकड़ के पिता के मृत्यु भोज के अवसर पर हजारों किसानों ने अपने कष्टों की खुलकर चर्चा की और मेवाड़ महाराणा को उन उनसे अवगत अवगत कराया। अठारह सौ सत्तानवे में गिरधरपुरा जो गांव है वहां पर जो गंगाराम धाकड़ है उसके पिता की मृत्यु हो गई थी। तो मृत्यु के बाद में जो मृत्यु भोज होता है, जो बारहवां होता है, उस समय सभी लोग एकत्रित हुए और उन्होंने बातचीत की और बातचीत कर कर महाराणा को अवगत कराया। महाराणा ने सुनवाई के बाद किसानों की लागत और बेगार संबंधी शिकायतों की जांच के लिए सहायक राजस्व अधिकारी हामिद हुसैन की नियुक्ति किया। हामिद हुसैन ने ठिकाने के विरुद्ध महकमा खास में रिपोर्ट दी, किंतु उसका कोई परिणाम नहीं निकला। राज्य की तरफ से ठिकाने को मात्र एक दो लागतें कम करने को कहा गया। इससे राव कृष्ण सिंह का हौसला बढ़ गया। अर्थात एक दो प्रकार के जो टैक्स थे वो कम कर सकते हैं, इस तरीके से कहा गया। तो इससे जो कृष्ण सिंह था उसका हौसला और बढ़ गया। विभिन्न प्रकार की लागों व अठारह सौ निन्यानवे उन्नीस सौ में भयंकर दुर्भिक्ष अर्थात छप्पनिया अकाल पड़ा के कारण बिजोलिया के किसानों की स्थिति पहले से काफ़ी दयनीय थी। इसके बावजूद 1903 में राव कृष्ण सिंह ने ठिकानों पर किसानों पर चंवरी कर नामक एक नया कर लगा दिया। जो लड़की की शादी होती है, लड़की की शादी पर एक टैक्स लगाया जाता है जिसे चंवरी कर कहते हैं। ठीक है, इसमें हर व्यक्ति को अपनी लड़की के विवाह के अवसर पर पाँच रुपये ठिकाने के कोष में जमा करवाना पड़ता था। चंवरी कर बिजोलिया वासियों के लिए आर्थिक रूप से तो भार स्वरूप था ही, साथ ही साथ सामाजिक रूप से घोर अपमानजनक भी था। किसानों ने इसका मौन विरोध किया और दो वर्ष तक अपनी कन्याओं का विवाह नहीं किया।
किसानों के प्रतिरोध के आगे रा, राव को चंवरी कर भी की जो लाग थी वो उठा देने, फ़सलों में ठिकाने का हिस्सा दो पॉइंट दो बटा पाँच लेने, तूता करने वाले अहलकारों के साथ बीसियों आदमियों को न बुलाने की घोषणा करनी पड़ी। 1906 में बिजोलिया के नए भूस्वामी पृथ्वी सिंह ने न केवल पुरानी रियासतों को समाप्त कर दिया, बल्कि प्रजा पर तलवार बंधाई नामक नया कर भी लगा दिया। तलवार बंधाई एक कर होता है जिसमें कोई भी नया राजा बनता है तो उसको भेंट देनी पड़ती है। 1913 में किसानों ने साधु सीताराम साधु सीताराम दास, फतेहकरण चारण और ब्रह्मदेव के नेतृत्व में जागीर क्षेत्र में हल चलाने से इनकार कर दिया। जागीर क्षेत्र की भूमि पड़त रहने के कारण ठिकानों को बड़ी हानि उठानी पड़ी। इसके बावजूद ठाकुर द्वारा की जाने वाली शक्ति व अत्याचारों में भी वृद्धि हो गई। फतेहकरण चारण व ब्रह्मदेव आतंकित होकर बिजोलिया छोड़कर चले गए तथा साधु सीताराम दास पुस्तकालय की नौकरी से अलग कर दिया गया। पुस्तकालय की नौकरी करती थे पुस्तकालय की नौकरी करते थे तो वहाँ से इनको अलग कर दिया गया। साधु सीताराम द्वारा साधु सीताराम दास द्वारा आमंत्रित करने के बाद विजय सिंह पथिक ने आंदोलन का नेतृत्व संभाला और 1917 में हरियाली हरियाली अमावस्या के दिन बेरीसाल गाँव में ऊपरमाल पंचबोर्ड नामक एक संगठन स्थापित कर उसके तत्वाधान में आंदोलन का श्री गणेश किया गया। ऊपरमाल पंचवाड़ पंचबोर्ड की स्थापना की गई है 1917 में विजय सिंह पथिक के द्वारा और इस आंदोलन के ये नए नेतृत्वकर्ता बने। पहले साधु सीताराम दास ने नेतृत्व किया, बाद में विजय सिंह पथिक ने किया। तिलक ने किसानों की वीरता और संगठन से प्रभावित होकर न केवल अपने अंग्रेजी पत्र मराठा में बिजोलिया के बारे में एक संपादकीय लिखा, अपितु मेवाड़ के महाराणा फतेह सिंह को भी पत्र लिखा। मेवाड़ के राजवंश ने स्वतंत्रता के लिए बहुत बलिदान किए हैं। आप स्वयं स्वतंत्रता के पुजारी हैं, अतएव आपके राज्य में स्वतंत्रता के उपासकों को जेल में डालना कलंक की बात है। बिजोलिया के किसानों को जागृत करने के लिए एक और माणिक्यलाल वर्मा द्वारा रचित पंचीड़ा गीत भी गाया गया। बिजोलिया किसान आंदोलन के द्वारा एक गीत गाया गया के मध्य में जो ये आंदोलन चल रहा था, उसी समय माणिक्यलाल वर्मा के द्वारा एक गीत रचा गया था, पंचीड़ा गीत। और दूसरी ओर प्रज्ञाचक्षु भंवरलाल स्वर्णकार भी अपनी कविताओं के माध्यम से गांव-गांव से गांव-गांव में अलग अलग जगा रहे अलग जगा रहे थे। पथिक ने भी बिजोलिया के आसपास के इलाकों के युवकों में देशभक्ति की भावना भरने के उद्देश्य से इस समय ऊपरमाल सेवा समिति नामक संगठन की स्थापना की तथा ऊपरमाल का डंका नाम से पंचायत का एक पत्र भी निकलवाया। आंदोलन को देश भर में चर्चित करने के लिए पथिक ने किसानों की तरफ से कानपुर से निकलने वाले समाचार पत्र प्रताप के संपादक गणेश शंकर विद्यार्थी को चांदी की राखी भेजी। अर्थात जो गणेश शंकर विद्यार्थी है, उनके द्वारा भी जो उनका समाचार पत्र था प्रताप, उसके माध्यम से इस आंदोलन को एक जन आंदोलन बनाया गया और पूरे देश में, पूरे भारत में इसकी, इसको प्रसिद्ध करवाया गया। प्रताप समाचार पत्र ने बिजोलिया किसान आंदोलन को राष्ट्रीय पहचान दिलाई। प्रेमचंद के उपन्यास रंगभूमि में मेवाड़ के जन आंदोलन का जो चित्रण किया गया है वह बिजोलिया किसान आंदोलन का ही प्रतिबिंब है। उदयपुर राज्य सरकार ने अप्रैल 1919 ईस्वी में बिजोलिया के किसानों की शिकायतों की सुनवाई करने के लिए मांडलगढ़ हाकिम बिंदुलाल भट्टाचार्य की अध्यक्षता में एक आयोग का गठन किया गया। आयोग ने किसानों के पक्ष में अनेक सिफारिशें की, परंतु मेवाड़ सरकार द्वारा इस तरफ कोई ध्यान नहीं दिए जाने के कारण आंदोलन पूर्ववत जारी रहा। भारत सरकार के विदेश विभाग के अधिकारियों का मत था कि बिजोलिया किसान पंचायत के साथ शीघ्र समझौता किए जाना आवश्यक है, अन्यथा संपूर्ण राजपूताने में किसान आंदोलन उग्र हो सकता है। ऐसी स्थिति में बिजोलिया आंदोलन को तुरंत शांत करने के उद्देश्य से राजस्थान के एजीजी रॉबर्ट हॉलैंड की अध्यक्षता में एक उच्च स्तरीय समिति का गठन किया गया। फरवरी 1922 में रॉबर्ट हॉलैंड ने किसानों से वार्ता करके 35 लागतों को माफ़ कर दिया। दुर्भाग्य से ठिकानों की कुटिलता के कारण ये समझौता स्थायी नहीं हो सका। अर्थात हॉलैंड ने 35 जो लागतें थी चौरासी में से उसको कम कर दिया, लेकिन ये अधिक समय तक नहीं रह सका और ये जो शर्त थी ये बिल्कुल भंग हो गई। इसके बाद में 1927 के नए बंदोबस्त के विरोध में किसानों ने किसानों के ठिकाने को दबाव बनाने के लिए विजय सिंह पथिक ने परामर्श के बाद लगान की ऊंची दरों के विरोध में अपनी माल भूमि छोड़ दी और मगर किसानों की धारणा के विपरीत ठिकाने द्वारा भूमि की नीलामी किए जाने पर भूमि को लेने वाले नए किसान मिल गए। किसानों द्वारा भूमि छोड़ने के फैसले के लिए पथिक को उत्तरदायी ठहराया गया, जिसके बाद उन्होंने अपने इस आंदोलन को इन, इस आंदोलन से वो अलग हो गए। इसके बाद किसानों ने अपनी भूमि को वापस प्राप्त करने के लिए आंदोलन जारी रखा, जो 1941 तक चला है। ये तीन चरणों में आंदोलन हुआ है और पहला जो चरण था वो अट्ठारह सौ सत्तानवे में ये चालू हुआ था 1915 तक, 1915 से 1922, उन्नीस सौ पंद्रह से उन्नीस सौ बाईस और उन्नीस सौ बाईस से उन्नीस सौ एक, उन्नीस सौ इक्कीस से उन्नीस सौ।
उन्नीस तक है, ठीक है। इसके बाद भी दूसरा किसान आंदोलन है, वो है सीकर किसान आंदोलन। किसान आंदोलन का प्रारंभ सीकर ठिकाने के नए राव राजा कल्याण सिंह द्वारा 25 से 50 प्रतिशत तक भू राजस्व वृद्धि करना है, अर्थात पहले 25 परसेंट थी, उसको 50 परसेंट कर दिया गया। 1922 में उसने पूर्व राजा राव राजा के दाह संस्कार तथा स्वयं के गद्दीन गद्दीनसीनी समारोह पर अधिक खर्च का बहाना बनाकर इस वायदे पर लगान वृद्धि की। अगले वर्ष लगान में रियासत दे दी जाएगी, किंतु 1923 ईस्वी में राव राजा रियासत देने रियासत देने संबंधी अपने पुराने वायदे से मुकर गया। राजस्थान सेवा संघ के मंत्री रामनारायण चौधरी के नेतृत्व में किसानों ने इसके विरुद्ध आवाज़ उठाई। लंदन में प्रकाशित होने वाले डेजी हेरल्ड नामक समाचार पत्र में किसानों के समर्थन में लेख छापे गए और 1925 में ब्रिटिश संसद के निचले संसद हाउस ऑफ कॉमन्स में लिचे लिचेस्टर अर्थात पश्चिम से लेबर सदस्य सर पेथिक लॉरेंस ने किसानों के समर्थन में आवाज़ उठाई। 1931 में राजस्थान जाट क्षेत्रीय सभा की स्थापना के बाद किसान आंदोलन को नई ऊर्जा मिली। किसानों को धार्मिक आधार पर संगठित करने के लिए ठाकुर देशराज ने पथेना में एक सभा का सभा कर जाट प्रजापति महायज्ञ करने का निश्चय किया। बसंत पंचमी 20 जनवरी 1934 को सीकर में यज्ञाचार्य पंडित खेमराज शर्मा की देखरेख में ये यज्ञ आरंभ हुआ। यज्ञ की समाप्ति के बाद किसान यज्ञपति कुंवर हुक्म हुक्म सिंह को हाथी पर बैठाकर जुलूस निकालना चाहते थे, किंतु राव राजा कल्याण सिंह और उसके ठिकाने के जागीरदार इसके विरुद्ध थे। इसका कारण ये था कि ठिकाने का शासक और जागीरदार किसानों को सामाजिक प्रतिष्ठा की दृष्टि से अपने से हित हीन मानते थे और हाथी पर सवार होकर निकाले जाने वाले जुलूस को अपना विशेषाधिकार मानते थे। इसके कारण सीकर ठिकाने में ठिकाने ने यज्ञ की पहली रात हाथी को चुरा लिया। हाथी चुराने की घटना ने वहाँ उपस्थित लोगों में रोष पैदा करने का कार्य किया और माहौल तनावपूर्ण हो गया। प्रसिद्ध किसान नेता छोटू राम ने जयपुर महाराजा को तार द्वारा सूचित किया कि एक भी किसान को कुछ हो गया तो अन्य स्थानों पर भारी नुकसान होगा और जयपुर राज्य को गंभीर परिणाम भुगतने पड़ेंगे। अंततः किसानों की जिद के आगे सीकर ठिकाने को झुकना पड़ा और स्वयं ठिकाने ने जुलूस के लिए सजा सजाया हाथी प्रदान किया। सात दिन तक चलने वाले इस यज्ञ कार्यक्रम में स्थानीय लोगों सहित उत्तर प्रदेश, पंजाब, लुहारू, पटियाला और हिसार जैसे स्थानों से लगभग तीन लाख लोग उपस्थित हुए। बीसवीं शताब्दी में राजपूत राजपूताने में होने वाला ये सबसे बड़ा यज्ञ था। सीकर किसान आंदोलन में महिलाओं की महत्वपूर्ण भूमिका रही। सियोट के ठाकुर मानसिंह द्वारा सोतिया का बास नामक गाँव में किसान महिलाओं के साथ किए गए दुर्व्यवहार के विरोध में 25 अप्रैल 1934 को कटराथल नामक स्थान पर श्रीमती किशोर किशोरी देवी की अध्यक्षता में एक विशाल महिला सम्मेलन का आयोजन किया गया। सीकर ठिकाने ने उक्त सम्मेलन रोकने के लिए धारा एक चौवालीस लगा दी। इसके बावजूद कानून तोड़कर महिलाओं का ये सम्मेलन हुआ। इस सम्मेलन में बड़ी संख्या में महिलाओं ने भाग लिया, जिनमें श्रीमती दुर्गा देवी शर्मा, श्रीमती फूला देवी, श्रीमती रमा देवी, श्री रमा, श्रीमती रमा देवी जोशी, श्रीमती उत्तमा देवी आदि प्रमुख थी। 25 अप्रैल 1935 को जब राजस्व अधिकारियों का दल लगान वसूल करने के लिए कूदन गांव पहुंचा तो एक वृद्ध महिला दा धापी दा, धापी दादी द्वारा उत्साहित किए जाने पर किसानों ने संगठित होकर लगान देने से इनकार कर दिया। पुलिस द्वारा किसानों के विरोध का दमन करने के लिए गोलियां चलाई गई, जिसमें चार किसान चेतराम, टीकूराम, तुलसाराम और आसाराम शहीद हुए। एक को गिरफ्तार कर लिया गया। इस विभत्स हत्याकांड के बाद सीकर के किसान आंदोलन की गूंज एक बार फिर ब्रिटिश संसद में सुनाई दी। 1935 के अंत तक किसानों की अधिकांश मांगें स्वीकार कर ली गई। आंदोलन का नेतृत्व करने वाले प्रमुख नेताओं में सरदार हरलाल सिंह, नेतराराम गोरेर, पन्ने सिंह, बाट बाटड़ा नाऊ, हरि हरू सिंह पतलाना, गोरू सिंह कटराथल, ईश्वरीय बेरपुरा, लेखाराम कसवाली आदि शामिल थे। इसके बाद में हम जो बेंगू का किसान आंदोलन है वो पढ़े पढ़ेंगे कल की क्लास में, ठीक है।